Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम ये ब्यूटीफुल सी कुर्ती बनाना सीखेंगे। हमारे बताए हुए सारे मेथड फॉलो करके आप एक परफेक्ट फिटिंग वाली कुर्ती रेडी कर सकते हैं। ये हमारे वीडियो का फर्स्ट पार्ट है जिसमें हमने Drafting एंड Cutting के पूरे मेथड बताए हैं। जब हमारी Cutting परफेक्ट होगी तभी हम एक अच्छी फिटिंग वाली कुर्ती रेडी कर सकते हैं। तो पहले हम Drafting देखेंगे।
तो अब हम स्टार्ट करते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें किन किन मेज़रमेंट की ज़रूरत होगी वो हम यहाँ पे आ देखेंगे। तो सबसे पहले जो है हमें योक की लेंथ की मेज़रमेंट की ज़रूरत होगी। तो हमने यहाँ पे योक की लेंथ 14 इंच रखी है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। और योक की लेंथ का मेज़र जो है आपको शोल्डर के सेंटर से और जहाँ तक आपकी वेस्ट है जितना आप रखना चाहते हैं वहाँ तक लेना है। सेकंड जो है हमारा फुल शोल्डर है। तो फुल शोल्डर हमें एक एक शोल्डर से दूसरे शोल्डर तक मेज़र टेप को एकदम सीधा रख के हमें इसका मेज़र करना है। इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट ये हमारा फुल शोल्डर का मेज़र होगा। यहाँ पे फुल शोल्डर हमारा 15 इंच है, आपका कम ज़्यादा हो सकता है, आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग रखिए इसे। थर्ड है हमारा रेडी शोल्डर। तो ये क्या होता है, जितनी पट्टी हमें शोल्डर पर चाहिए उसका मेज़र है। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो नेक की ब्रॉडनेस डिसाइड होगी, तो उस हिसाब से ये हमें लेना है। तो यहाँ हमने 3.5 इंच से लिया है। उसके बाद जो नेक्स्ट है हमारा फोर्थ पॉइंट, वो हमारा जो है चेस्ट होगा। यहाँ पे हमारी चेस्ट 36 है। तो चेस्ट का सबसे उभरा वाला पार्ट है, वहाँ से हमें मेज़र करके इसे लेना है। तो ये जो है फिक्स लेना है हमें, ना कम ना ज़्यादा लूज़ लेना है। उसके बाद जो है हमारी वेस्ट आएगी, तो वेस्ट को भी हमें इसी तरीके से राउंड करके एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट लेना है। नेक्स्ट हम क्या है, नेक की लेंथ लेंगे। तो नेक की लेंथ हमें शोल्डर के सेंटर से इंच टेप को बिल्कुल सीधा रखते हुए लेनी है। तो इस तरह से ये डॉट डॉट में निशान लगा रही हूँ और जितनी लेंथ हमें चाहिए उस हिसाब से हम नेक की लेंथ ले लेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा शोल्डर टू अपेक्स पॉइंट है। तो ये मेज़र भी हमें शोल्डर के सेंटर से अपेक्स यानी बस्ट के सबसे उभरे वाले पार्ट से लेना है। ये हमें डार्ट के लिए यूज़ होगा ये मेज़र हमारा। जो नेक्स्ट पॉइंट है वो अपेक्स टू अपेक्स है, तो ये पॉइंट भी हमें लेना है। तो मैं आपको शो कर रही हूँ किस तरीके से होगा। नेक्स्ट अगला होगा हमारा स्लीव की लेंथ। वो हमें शोल्डर से जितनी हमें लेंथ चाहिए वो हमें अपने अकॉर्डिंग लेनी है। उसके बाद होगा हमारा स्लीव का राउंड, तो जितना हमें लूजिंग चाहिए उस वो उसमें ऐड कर लेंगे। लास्ट एंड फाइनल हमारा जो मेज़रमेंट होगा वो फुल लेंथ होगी। तो फुल लेंथ भी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पे हमारी फुल लेंथ 48 इंच है। अब हम इस मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग इसे पैटर्न पे ड्रॉ करेंगे। आप डायरेक्ट फैब्रिक पर भी ड्रॉ कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट हमें योक की लेंथ का मार्क करना है। तो हमारे ने योक की लेंथ जो है 14 इंच ली है।
हमारी योक की लेंथ 14 इंच है, इसमें हम एक इंच प्लस करेंगे। हाफ इंच हमारा ऊपर की तरफ और हाफ इंच हमारा नीचे की तरफ सिलाई में जाएगा। तो आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग जितना भी आपका मेज़रमेंट है उसमें आपको वन इंच प्लस करना है। तो यहाँ पे हमने 15 इंच पर कर दी, मार्क कर दिया है। सामने की तरफ भी हम एक मार्किंग और करेंगे 15 इंच पर। अब इन दोनों मार्क्स को हम आपस में मिला देंगे। अब हमें जो है नेक्स्ट मेज़रमेंट लेना है। तो नेक्स्ट हमारा जो मेज़रमेंट है वो हमारा फुल शोल्डर है। तो जितना भी हमारा शोल्डर का मेज़रमेंट है उसका हमें हाफ़ कर देना है। तो हमारा शोल्डर जो है वो 15 इंच है, उसका हम यहाँ पर हाफ़ कर देंगे इस तरह से। और अभी इसे हम हाफ़ करके यहाँ पर एक मार्किंग करेंगे। ये हमने शोल्डर का हाफ़ कर दिया है। आप इसे ओपन करके भी इस तरीके से मार्क कर सकते हैं। ये हमारा 7.5 इंच आया है। नेक्स्ट हमें 1.75 इंच पर शोल्डर डाउन करना है और नेक की तरफ से 2.5 इंच पर मार्क करना है। ये दोनों ही हमारे लिए कंपलसरी हैं। अब इन्हें हम आपस में जॉइन कर देंगे। अब हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। एक परफेक्ट तरीके से आर्म होल की मार्किंग करने के लिए हम यहाँ पे एक मेथड यूज़ कर रहे हैं जिसमें हमें चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। अगर हमारी चेस्ट 28 से 31.75 के बीच है तो हम इसे 6 से डिवाइड करके 1.75 इंचेस में प्लस करेंगे। अगर हमारी चेस्ट 32 से 35.75 के बीच है तो हमें इसे 6 से डिवाइड करके 1.50 इसमें प्लस करेंगे। इसी तरह से सब में होगा, सबको हमें 6 से डिवाइड करके इसमें अलग-अलग तरीके से इसमें प्लस करना है। तो हमारी जो चेस्ट साइज़ है वो 36 से 40.75 के बीच में आ रही है, तो यानी हमारी चेस्ट जो है वो 36 इंच है। तो इसे हमें अब 6 से डिवाइड करके इसके सामने जो लिखा हुआ है प्लस वन इंच, तो हमें ये भी इसमें प्लस वन इंच ऐड करना है। तो यह हमारी जो चेस्ट है वो 36 इंच है। अब हम इसे 6 से डिवाइड करेंगे और इसके अंदर वन इंच प्लस कर देंगे। तो ये हमने इसे 6 से डिवाइड किया और इसमें वन इंच प्लस कर दिया, तो ये हमारा सेवन इंच निकल के आ रहा है। यानी हमारा जो आर्म होल है वो सेवन इंच होगा। और ये एक परफेक्ट मेथड है आर्म होल निकालने का। अब जहाँ से हमने शोल्डर डाउन किया था वहाँ से नीचे हमें सेवन इंच पर मार्क करना है। और अब हम यहाँ पे एक चेस्ट लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये हमने यहाँ पे चेस्ट लाइन ड्रॉ कर दी है। ये हमारा जो है बैक पार्ट है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ। अब आर्म होल बनाने से पहले हम यहाँ पे चेस्ट में जो लूजिंग ऐड करनी है वो देख लेते हैं। तो जी हमने चेस्ट लाइन ड्रॉ करी है। अब हमारी जो चेस्ट है वो 36 इंच है। अब हमें इसमें कितना प्लस करना है लूजिंग के लिए, तो चेस्ट में हम three inch, four inch, five inch या सिक्स इंच अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, जितनी भी हमें लूजिंग चाहिए। तो थ्री इंच जो होती है वो सबसे कम होती है, लेकिन फोर या फाइव जो इंच है वो मीडियम है, लेकिन सिक्स इंच जो है वो सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम फोर या फाइव इंच में से एक चूज़ कर लेते हैं। तो हमें फोर इंच चाहिए, तो ना ज़्यादा हमें लूज़ चाहिए और ना ज़्यादा हमें टाइट चाहिए। तो यहाँ पे थर्टी सिक्स जितनी भी आपकी टोटल चेस्ट है यहाँ हमारी चेस्ट थर्टी सिक्स इंच है, तो थर्टी सिक्स इंच में हम सबसे पहले प्लस फोर इंच करेंगे। यहाँ पे ये हमने फोर इंच किया है और उसके बाद हम इसे फोर से डिवाइड कर देंगे। तो ये हमारा फोर्टी आया तो फोर्टी को हम फोर से डिवाइड कर देंगे तो हमारी जो चेस्ट है वो टेन इंच आ रही है। तो यहाँ पे हम टेन इंच पर मार्किंग करेंगे। नेक्स्ट हम वेस्ट लाइन पर भी मार्किंग करेंगे। तो ये जो नीचे है ये हमारी वेस्ट लाइन है। अब यहाँ पे भी हमें लूजिंग ऐड कर देंगे। वेस्ट लाइन में लूजिंग चेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड होती है। अगर चेस्ट में हमने थ्री इंच लूजिंग ऐड करी है तो वहाँ पे हमारी टू इंच होगी, यानी वन इंच हमारी कम होगी। तो हमारी चेस्ट थर्टी इंच है तो थर्टी इंच में यहाँ पे हमने प्लस थ्री इंच किया है, क्योंकि चेस्ट में हमने फोर इंच लिया था। तो यहाँ पे थर्टी थ्री हो गया और थर्टी थ्री को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो एट पॉइंट टू फाइव जो है हमारी वेस्ट की लाइन आ जाएगी। तो ये हमारी वेस्ट की लूजिंग में ऐड होके 8.25 इंच हमारा परफेक्ट आ गया है। अब इस पैटर्न में हमें जो है डार्ट भी लेनी है, तो डार्ट के लिए हम अलग से प्लस करेंगे। तो हमें डार्ट के लिए 1.5 इंच यहाँ पे हमें प्लस करना है। 0.75, 0.75 हमारी दोनों तरफ ऐड होगी। तो यहाँ पे हम 1.5 इंच यहाँ डार्ट का ऐड कर लेते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे सिलाई के लिए मार्जिन ऐड करेंगे। तो यहाँ हम मार्जिन वन इंच ऐड कर सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन जितना आप इसे कम रखेंगे उतना ही आपकी ड्रेस में फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। तो यहाँ पे हम वन वन इंच दोनों तरफ से वेस्ट लाइन और चेस्ट लाइन से वन वन इंच की यहाँ पे सिलाई के लिए हम अलग से मार्जिन रख रहे हैं। तो यहाँ पे बाहर की तरफ से मैं दोनों को ज्वाइन कर दूँगी, उसके बाद अंदर की तरफ से भी मैं इसे ज्वाइन कर दूँगी और ये जो बाकी का एक मार्क आपको दिख रहा है ये हमारा डार्ट के अंदर चला जाएगा। तो इस तरह से यहाँ तक हमारा क्लियर हो गया है। अब हम लास्ट हमारा आर्म होल की मार्किंग करेंगे। तो हमारा आर्म होल जो है वो सेवन इंच पर आ रहा था। अब इसका हम यहाँ से हाफ करेंगे और इसे हाफ पर मार्किंग करेंगे। अब यहाँ पे हम शोल्डर से देखेंगे तो ये हमारा जो शोल्डर है वो सेवन पॉइंट फाइव इंच आ रहा है। तो नीचे से हम इसे हाफ इंच कम कर देंगे और जो हमने सेंटर पर मार्क किया था वहाँ पे हम सेवन इंच पर एक मार्क करेंगे और नीचे चेस्ट लाइन की तरफ से भी हम यहाँ पे सेवन इंच पर मार्क करेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पे क्रॉस की मार्किंग करेंगे। अब क्रॉस मार्किंग किस तरह से की जाती है वो हम देख लेते हैं। तो जब भी आपकी चेस्ट 40 से प्लस इंच हो तो वन इंच की क्रॉस करेंगे और 40 से कम हो तो पॉइंट सेवन फाइव इंच की। अब बैक है, बैक में 40 से कम है तो वन इंच और 40 से प्लस है तो वन पॉइंट टू फाइव इंच की क्रॉस करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारी चेस्ट है वो थर्टी सिक्स इंच है, तो हम बैक पार्ट में ले रहे हैं तो हमें यहाँ पे क्रॉस मार्किंग वन इंच पर करनी है। तो यहाँ हम ये क्रॉस वन इंच पर कर रहे हैं। इस तरह से हमने क्रॉस कर दिया है। अब इन सारे मार्क्स को हम आपस में मिला देंगे। इसके लिए यहाँ मैं फ्रेंच कर्व यूज़ कर रही हूँ ताकि इजीली और प्रॉपर तरीके से आर्म होल का शेप आ जाए। तो पहले हमने यहाँ पे नीचे के तीन जो मार्क्स हैं उनको आपस में जॉइन कर दिया है।
अब हम ऊपर के दो पॉइंट्स को भी आपस में इस तरह से मिला देंगे। ये हमारे बैक की तरफ का perfect arm hole shape ready है। अब नेक्स्ट हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक की मार्किंग करने के लिए हमें यहाँ पे सबसे पहले शोल्डर का सेंटर पॉइंट लेना है। अब यहाँ से एकदम इंच टेप को स्ट्रेट रखते हुए यहाँ पे वन इंच की हम मार्किंग करेंगे। हम 1.5 इंच भी ले सकते हैं, टू इंच भी ले सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा हमें नहीं लेना है क्योंकि पहले से ही जो है हमारा शोल्डर बहुत डाउन है, तो हमारा जो पीछे का नेक है वो बहुत डीप हो जाएगा। अब उसके बाद जो हमारा रेडी शोल्डर है वो 3.5 इंच है। 3.5 इंच अब हम इसमें प्लस वन इंच करेंगे क्योंकि दोनों तरफ हाफ हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। तो शोल्डर की तरफ से हम यहाँ पे 3.5 इंच प्लस वन इंच 4.5 इंच पर यहाँ पर एक मार्क करेंगे। और जो मार्क है हमें हाफ इंच नीचे की तरफ से करना है क्योंकि वो हमारा सिलाई में जाएगा, उसके बाद हमारा शोल्डर कम ज़्यादा हो सकता है। यहाँ से हम इसे हाफ इंच और डाउन करना है क्योंकि ये हमारा सिलाई में जाएगा, उसके बाद हमारी शेप ख़राब हो सकती है। उसके बाद हम यहाँ पे ये शेप देंगे। ये हमारी परफेक्ट शेप बन के रेडी है। हमारा बैक पार्ट ड्रॉ हो गया है। अब हम फ्रंट पार्ट ड्रॉ करेंगे। तो हमने बैक पार्ट से वन इंच का गैप रखते हुए यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करी है और जितना हमने बैक पार्ट में शोल्डर लिया था सेवन पॉइंट फाइव, उतना ही यहाँ भी हमें सेवन पॉइंट फाइव ड्रॉ करना है। उसके बाद इसे भी हम one point seven five inch down करेंगे और नेक की तरफ से भी हम यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच पर मार्क करके दोनों मार्क्स को आपस में मिला देंगे। इतना हमारा यहाँ तक सेम है। नेक्स्ट जो हमारा आर्म होल जो हमने लिया था सेवन इंच, वो भी सेम यहाँ पे यही रहेगा। तो यहाँ पे भी हम सेवन इंच पर मार्क कर देते हैं और एक चेस्ट लाइन पर ड्रॉ कर देते हैं, एक स्ट्रेट लाइन। चेस्ट लाइन पर जो इतना हमें यहाँ बैक में लिया था उतना ही यहाँ पर भी हमें लेना है। जो वेस्ट लाइन है उस पर भी हम इतना ले लेंगे। तो यहाँ हमने जितनी योक की लेंथ रखी है फ्रंट में भी हमें लेंथ, योक की लेंथ उतनी ही रखनी है। और यहाँ पे ये वेस्ट लाइन मैं ड्रॉ कर देती हूँ। ये हमारा बिल्कुल सेम रहेगा। नीचे की जो वेस्ट है वो हमारी टेन इंच थी बैक में, तो यहाँ पे भी टेन इंच, तो बिल्कुल यहाँ तक हमारा एकदम सेम रहेगा। सिर्फ हमारा यहाँ पे आर्म होल में चेंजेस होंगे। तो वन इंच जो हमने सिलाई के लिए ऐड किया था बैक में, वही हमें यहाँ पे फ्रंट में भी ऐड कर लिया है। ये होने के बाद अब हमें जो है नेक की शेप बनानी है। नेक की शेप के लिए हमें ये मेथड यूज़ करना है और ये method only hard V neck shape के लिए ही है। अगर आपको अदर नेक की शेप चाहिए तो उसके लिए अलग से मेथड यूज़ होगा। तो यहाँ पे हमें तीन मेज़रमेंट की ज़रूरत है इस चार्ट को देखने के लिए। पहला है हमारी नेक की शेप, सेकंड है हमारा रेडी शोल्डर एंड थर्ड है हमारी नेक की लेंथ। तो हमारी नेक की जो शेप है वो हार्ड we है। रेडी शोल्डर जो हमने मेज़रमेंट में से लिया था वो हमारा थ्री पॉइंट फाइव इंच है, जो हमने स्टार्टिंग में ही मेज़रमेंट में ले लिया था।
एंड थर्ड जो है हमारे नेक की लेंथ, तो यहाँ पे हमने नेक की लेंथ सेवन इंच रखी थी। अब इन तीनों को देख के हम इस चार्ट में से देखेंगे तो नेक की जो शेप है वो हमारी क्लियर है एंड सेकंड जो रेडी शोल्डर है वो हमें इसमें से देखना है। तो जो सबसे टॉप पे जो लाइन है उसमें हमें तीनों में सर्च करना है कि हमारा किस लाइन में हमारा जो है रेडी शोल्डर आ रहा है। तो यहाँ पे हमारा सेकंड लाइन में आ रहा है, फर्स्ट एंड थर्ड लाइन में नहीं आ रहा है। तो सेकंड लाइन में देख लिया। उसके बाद हमें नेक की लेंथ देखनी है। तो ये नेक की लेंथ दोनों में आ रही है, तो इसमें जो सेकंड जो फर्स्ट में आ रहा है हमारा सेवन टू एट इंच, वहाँ पे उसके नीचे जस्ट देखना है तो हमें ये one point two five inch हमारे जो है माइनस करना है। तो जितना हमारा शोल्डर नेक की विड्थ के अकॉर्डिंग बाहर की तरफ जाता है तो पहले ही हम उसे माइनस कर देंगे।
तो
हमारे यहाँ शोल्डर 15 इंच है, उसमें से हमने 1.25 इंच माइनस कर दिया तो यहाँ हमारा 13.5 इंच आ गया है। तो अभी हमें वापस से शोल्डर की जो मार्किंग है उसे 13.5 इंच पर करना है। तो इस तरह से हम टेप को सीधा रखेंगे और 13.5 इंच यानी 6.75 इंच पर एक मार्किंग करेंगे। नीचे की तरफ से भी हमें इतने पे ही मार्किंग करनी है। अब हम इनको आपस में जॉइन कर देंगे। अभी हमें इसका सेंटर करना है, जैसे बैक में हमने सेंटर किया था, अभी हम इसका भी सेंटर करेंगे और अंदर की तरफ हमें 2.5 इंच हमें लेना है। अब इसका भी हम क्रॉस लाइन बनाएंगे। तो बैक में हमने वन इंच किया था, अब जो फ्रंट का हमने बताया था अगर हमारी 40 से कम है तो यहाँ पे हम 0.75 इंच की ही क्रॉसिंग करेंगे, यानी जितना हमारे बैक में होगा उससे हम 0.5 इंच कम की तरफ लेंगे। तो यहाँ पे 0.75 इंच की हमने यहाँ पे क्रॉस लाइन पर मार्क कर दिया है। अब फ्रेंच कर्व की हेल्प से हम इन तीनों मार्क्स को आपस में ज्वाइन कर देंगे। अब ऊपर के जो दो पॉइंट्स हैं इनको भी हम आपस में ज्वाइन कर देंगे। इस मेथड को यूज़ करने से आपकी आर्म होल में किसी प्रकार की कोई क्रीज नहीं आएगी। तो अभी नेक्स्ट जो है हम यहाँ पे शोल्डर का सेंटर पॉइंट लेंगे। शोल्डर के सेंटर पॉइंट से ही हमें जो है नेक की लेंथ मार्क करनी है। तो यहाँ पे ये शोल्डर के सेंटर पॉइंट पर हम मार्क कर रहे हैं। उसके बाद इस तरह इंच टेप को सीधा रखकर हम नेक की लेंथ मार्क करेंगे। तो हमारी नेक की लेंथ जो है वो सेवन इंच थी, तो यहाँ पे सेवन इंच पर हमने मार्क किया है। लेकिन जो हमारी शेप है वो हार्ड वी शेप है। तो जब भी हमारी नेक की शेप इस तरह से होती है और हम हाफ हाफ इंच जब सिलाई में देंगे तो ये पॉइंट सेवन फाइव इंच हमारा एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। तो हमारी जो परफेक्ट लेंथ है उससे ज़्यादा हमें लेंथ मिलेगी, तो इसलिए हम पॉइंट सेवन फाइव इंच पहले ही कम कर देंगे। अब यहाँ पे हम रेडी शोल्डर की मार्किंग कर रहे हैं। तो रेडी शोल्डर हमारा थ्री पॉइंट फाइव इंच, उसमें हमने प्लस कर दिया, तो जितना बैक में लिया था उतना ही हमें शोल्डर लेना है। अब यहाँ पे हम नेक की भी मार्किंग कर देंगे। तो नेक हमने 6.25 इंच रखा है, 0.75 इंच हमने कम कर दिया क्योंकि सिलाई में जब कपड़ा जाएगा तो उसके बाद हमें परफेक्ट लेंथ लेंथ हमारी सेवन इंच मिल जाएगी। अब हमने इसका सेंटर करके और हाफ इंच बाहर की तरफ किया है ताकि हम इसे एक हार्ड वी शेप दे सकें।
इस तरह से हमने इसे एक हार्ड we shape दे दी है। हाफ हाफ इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा और हमें परफेक्ट नेक की लेंथ मिल जाएगी। इसके बाद हम अपेक्स पॉइंट पर मार्क करेंगे तो जितना भी हमारा पॉइंट है नौ इंच आ रहा था उसमें हमने हाफ इंच प्लस कर दिया है और अपेक्स टू अपेक्स पॉइंट हमारा सेवन इंच आ रहा था उसका हाफ है यहाँ पर हमने three point five inch mark कर दिया है। वेस्ट लाइन से भी हम 3.5 इंच पर मार्क करेंगे और इस तरह से दोनों को ज्वाइन कर लेंगे। अब हमारी जो डार्ट की विड्थ है वो 1.5 इंच है तो दोनों तरफ से इसको हाफ हाफ लेकर हम ये डार्ट की मार्किंग कर देंगे। सेम यही हमें बैक पार्ट में भी करना है तो बैक में भी हमें जितना हमारा पिवट पॉइंट है उसमें हाफ इंच प्लस करना है और 3.5 इंच इसे वाइड रखना है। इस तरह से दोनों तरफ करके और हम वेस्ट लाइन पर मार्क कर देंगे और 1.75 इंच जो हमारी डार्ट है इसको दोनों तरफ से हाफ हाफ कर देंगे और ये डार्ट की मार्किंग कर देंगे। तो यहाँ तक हमारा फ्रंट एंड बैक पार्ट बनकर रेडी है। अब अब एक बार हम शोल्डर चेक कर लेंगे तो जितना हमारा फ्रंट का शोल्डर आ रहा है उतना ही हमारा बैक का आ रहा है, तो ये हमारा कंप्लीट है। अब हम इन पैटर्न्स की Cutting कर लेंगे। जो बाहर वाली लाइन है मेन, उससे हमें इसकी Cutting करनी है। ये हमारा फ्रंट पार्ट कट हो गया है और जो डार्ट है वहाँ पे हमने नोचेस लगा लिए हैं ताकि जब हम इसे फैब्रिक पर रख कर Cutting करें तो हमारे लिए इजी हो। तो ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। यहाँ मैं ऑन फोल्ड की तरफ से निशान लगा रही हूँ और हमें इसे एक एक की Cutting करनी है। अब यहाँ मैं इसे मिला के देख रही हूँ तो आपको इस तरीके से नहीं मिलाना, आपको ओनली शोल्डर पे मिला के देखना है, बाकी जो है वो वैसा ही रहेगा। ये आप ज्वाइन करेंगे तब एक परफेक्ट शेप आपको मिल जाएगी। यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा पेपर पैटर्न लिया है स्लीव बनाने के लिए, तो यहाँ मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। तो जो भी हम स्लीव बनाएंगे, एक बेसिकली एक स्लीव का फर्मा होगा, इसी को यूज़ करके हम स्लीव की Cutting करेंगे। तो यहाँ पे ये मैं लेंथ ले रही हूँ 11 इंच, सामने की तरफ भी हमने 11 इंच लेंथ ले ली है। अब इन दोनों को आपस में ज्वाइन करके एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमें ऑन फोल्ड साइड से 9 इंच पर मार्क करना है। आप किसी भी साइज़ की स्लीव ड्रॉ कर रहे हो, सबसे पहले हमें फर्मा इसी तरीके से बनाना है। तो ये ऊपर की तरफ से भी हमने 9 इंच ले लिया है। अब इन दोनों मार्क्स को भी आपस में मिला देंगे। नेक्स्ट जो है हमें 4.75 इंच हमें इसे डाउन करना है सामने वाली तरफ से। तो यहाँ पे 4.75 इंच पर हमने डाउन कर दिया है और यहाँ ऑन फोल्ड साइड से भी हमें 4.75 इंच पर डाउन करना है। अब इन दोनों मार्क्स को हम आपस में मिला देंगे। यहाँ हम डॉट डॉट करके इसे ज्वाइन कर रहे हैं इस तरह से। नेक्स्ट हमें सामने वाली तरफ से नीचे की तरफ 1.75 इंच इसे डाउन करना है। उसके बाद नीचे की तरफ से हम इसे 2 इंच अंदर की तरफ करेंगे और इन दोनों मार्क्स को आपस में ज्वाइन कर देंगे इस तरह से।
अब जो हमारी डॉट डॉट वाली लाइन है उसे भी हम कॉर्नर से आपस में इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। अब ये यहाँ से मैं टू इंच अंदर की तरफ ले रही हूँ। अब इन दोनों को हम आपस में ज्वाइन करेंगे। नेक्स्ट हमें ऑन फोल्ड के कॉर्नर से 4.5 इंच पर एक मार्क करना है। अब इसका भी हमें सेंटर करेंगे इस तरह से और हाफ इंच ऊपर की तरफ एक मार्क और करेंगे इस तरह से। ये हमने हाफ इंच ऊपर की तरफ मार्क कर दिया है। अब इन दोनों मार्क्स को इस तरह के से हम ज्वाइन करेंगे और फिर इसे सेंटर वाले पार्ट से मिलाते हुए नीचे वाले पॉइंट पर ज्वाइन कर देंगे। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे इस तरह से। यहाँ पे हमें ये परफेक्ट शेप मिल गई है और इसी को यूज़ करके हम किसी भी साइज की स्लीव बना सकते हैं। यहाँ पे फ्रंट और बैक हमारा अलग-अलग नहीं होगा, वो हमने इसी में ही सेट कर लिया है। तो ये हमारी परफेक्ट स्लीव कट होके रेडी है। ये बेसिकली एक स्लीव का फर्मा है, तो इसमें फ्रंट और बैक एक ही होगा। अब हमारे यहाँ पे तीनों पैटर्न कट के रेडी हैं, जिसमें फ्रंट बैक और हमारी स्लीव आ गई है। अब नीचे जो घेरा है गैदर्स के लिए हमें लेना है, अब हम वो देखेंगे। तो इसकी लेंथ और विड्थ हमें निकालनी है। तो लेंथ निकालने के लिए जितनी भी हमारी टोटल लेंथ है उसमें से हमें योक की लेंथ को माइनस कर देना है। तो हमारी टोटल लेंथ 48 इंच है, उसमें से हम योक की लेंथ यानी 14 इंच को हम माइनस कर देंगे। 14 इंच माइनस करने के बाद यहाँ हमें 34 इंच मिला है। अब जो हमारी टोटल लेंथ है 34 इंच है। अब इसमें भी हमें 1.5 इंच ऐड करना है, तो हाफ इंच जो है हमारा सिलाई में जाएगा एंड 1 इंच हमें नीचे फोल्डिंग के लिए चाहिए। तो हमारी यहाँ पे टोटल फिक्स लेंथ निकल के आई है 35.5 इंच। तो हमें इसकी लेंथ 35.5 इंच निकालनी है। उसके बाद हम इसकी विड्थ का मार्क करेंगे। इसके लिए हमने बैक पार्ट की वेस्ट लाइन से यहाँ हम मेज़र कर रहे हैं। हमें जो साइड के सिलाई वाला है वो ऐड नहीं करना है, तो जितना भी हमारा आता है उसके अंदर से हम डार्ट का माइनस कर देंगे। तो यहाँ मैं इसे ओपन करके मार्क कर रही हूँ, तो ये हमारा 20 इंच के आसपास आ रहा है और हम इसका में जो सिलाई का मार्जिन है वो ऐड नहीं कर रहे हैं। अब उसके अंदर से हमें 1.5 इंच 1.5 इंच यानी प्लस 3 इंच हमें इसमें से माइनस कर देना है। तो टोटल हमारी जो विड्थ है वो 20 इंच आ रही है, उसमें से हम 3 इंच माइनस कर देंगे तो हमारा ये 17 इंच रह जाएगा। तो हमारी जो विड्थ अभी फ़िलहाल 17 इंच है। अब है ना, हम इसमें गैदर्स के लिए 2 इंच या 2.5 इंच या फिर 3 इंच इसका, इसको इंटू करके हम इसकी जो गैदर्स का है निकाल सकते हैं, या आप अपने अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं। अगर आपको नॉर्मल चाहिए तो आप 2 इंच या 2.5 इंच ले सकते हैं, अगर आपको गैदर्स ज़्यादा चाहिए तो आप 3 इंच ले सकते हैं। तो यह हमने 2.5 इंच लिया है।
तो इसमें हमारी जो गैदर की है विड्थ है कपड़े की, वो 42.5 इंच आ रही है। तो, तो ऐसे हमें दो पार्ट निकाल लेने हैं। हमारे पैटर्न कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें इसे इस फैब्रिक पर रखकर Cutting करना है और जो हमारा योक वाला पार्ट है उस पर हम ये अस्तर लगाएंगे। परफेक्ट Cutting कर कर ही हम एक परफेक्ट ड्रेस स्टिच कर सकते हैं। तो प्लीज़ इसका स्टिचिंग का सेकंड पार्ट है वो आप ज़रूर देखिए। और आपको मेरे ये Cutting का मेथड कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thanks for watching.